अंगुष्ठमात्रः पुरुषो मध्यात्मनि तिष्ठति ईशानं भूतभव्यस्य न ततो विजुगुप्सते एतद्वैतत्। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो मंत्र है ये कठोपनिषद के द्वितीय अध्याय की प्रथम वल्ली का बारहवां मंत्र है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो मंत्र है वो कहता है, अंगुष्ठ मात्रः पुरुषो, अर्थात अंगूठे जितना ही है पुरुष, मध्य आत्मनि तिष्ठति, अर्थात आत्मा के मध्य में बैठता है, ईशानम भूत भव्यस्य, अर्थात स्वामी है भूत और भविष्य का, न ततो विजुगुप्सते, अर्थात वह नहीं घृणा करता, एतद्वैतत्, अर्थात यह ही है वह। तो यहाँ पर यम पुरुष के विषय में नचिकेता को बताते हैं कि जो पुरुष है वह अंगूठे जितना ही है, अर्थात वह बहुत ही छोटा है, बहुत ही सूक्ष्म है और वह आत्मा के मध्य में बैठता है। आत्मा से यहाँ पे अर्थ है जो स्वयं की हमारी जो पहचान है अपने आप से कि मैं, तो उसके मध्य में, अर्थात उसका जो, उसका भी जो सार है वह पुरुष है, और वह पुरुष जो है वह ही है स्वामी भूत का भी और भविष्य का भी, और वह किसी से घृणा नहीं करता, वह किसी से द्वेष नहीं करता है। वो ऐसा नहीं कि वो कोई पक्षपाती है कि किसी एक संप्रदाय, किसी एक राष्ट्र या किसी एक लिंग या किसी एक, किसी एक कुल के व्यक्ति को जो है वो महत्व देता नहीं, वह किसी से घृणा नहीं करता, वह सबके लिए समान ही है। तो जैसे गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि सुहृदम सर्वभूतानाम, अर्थात मैं सभी भूतों में उनका मित्र हूँ, तो उसी प्रकार से पुरुष जो है वह सबका मित्र ही है, वह किसी से घृणा नहीं करता, परंतु वह बहुत सूक्ष्म है, वह ऐसे हमें दिखता नहीं है। अब वैसे यदि आप देखें तो पुरुष सूक्त में तो क्या बोला गया है कि पुरुष जो है वह संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त है, उसके इतने सारे, उतने सारे नेत्र हैं, इतने सारे हाथ हैं, इतने सारे उसके पैर हैं, इतने सारे उसके उदर हैं, इतने सारे नेत्र हैं, ये सब बताया गया। और बताया गया कि पृथ्वी उसके पैर हैं और जो उसका अंतरिक्ष से भी ऊपर उसका सर है, इस प्रकार की बातें बताई हैं। आँख, सूर्य और चंद्रमा उसके नेत्र हैं, ये बोला गया। फिर बोला गया कि ब्राह्मण उसका मुख है और क्षत्रिय उसके हाथ हैं। तो ये सारी बातें भी बताई गई हैं पुरुष के विषय में। और यहाँ पे ये बताया गया जा रहा है कि पुरुष जो है वह अंगूठे से भी छोटा है, अंगूठे, अंगुष्ठ मात्र है, अंगूठे जितना ही है, वास्तव में बोला जाए तो बहुत ही छोटा है, इतना सूक्ष्म है कि आप उसे देख ही नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे परस्पर विरोधी बात एक प्रकार से बताई जा रही है, जिससे हमें ये स्पष्ट पता चलता है कि भाषा के द्वारा पुरुष को इस प्रकार से समझा पाना अत्यंत कठिन है। और जब ये बत-, ये सारे विवरण दिए जाते हैं तो ये सारे विवरण जो है वह केवल संकेत देने के लिए दिए जाते हैं ताकि व्यक्ति ठीक प्रकार से समझ सके। यही समस्या होती है, यही कारण है कि लोग जो है पौराणिक कथाओं को सुनते हैं या कुछ भी यानी जो मिथकों को सुनते हैं और उनको वैसे का वैसा ही सत्य मान के जो है बोलने लगते हैं कि अच्छा ऐसा होता होगा कि हाँ जी, यानी यदि किसी ने बोला कि किसी ने बोला कि एक व्यक्ति था जो कि बीस हज़ार वर्ष जिया, तीस हज़ार वर्ष जिया, ऐसे बोला जाए तो लोग बोलते हैं कि अच्छा वास्तव में कोई एक व्यक्ति रहा होगा जो कि ऐसे जिया था, इतने सारे वर्ष जिया था। या कोई ऐसा बता दे कि पुराणों में कि एक व्यक्ति था जिसकी सहस्र बाहु थी, तो लोग सोचते हैं हाँ वास्तव में एक एक व्यक्ति रहा होगा जिसकी सहस्र बाहु थी। तो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ऐसा यदि आप सोचते हो तो आप कुछ भी नहीं समझे यहाँ पे। ये सब रूपकों के द्वारा हमको गहन विचार जो कि बताए जाते हैं। तो यहाँ पर जब ये बताया जा रहा है कि पुरुष जो है वो अंगूठे से भी छोटा है, तो उसका अर्थ वास्तव में यही है कि वह इतना सूक्ष्म है कि उसको ऐसे जाना नहीं जा सकता, वो बहुत ही छोटा है वास्तव में। अर्थात इतना सूक्ष्म है, इतना सटल है, इतना सूक्ष्म है कि आप वो उसको आप ऐसे जो है सीधे देख नहीं सकते, समझ नहीं सकते, परंतु आत्मा के मध्य में वह स्थित है। अब आत्मा के मध्य में स्थित का अर्थात ये नहीं बोलेंगे कि अच्छा कोई आत्मा कोई फिजिकल एक बॉडी है जिसके मध्य में जो है वो बैठा है। तो क्यों आत्मा स्वयं में ही क्या है? आत्मा स्वयं में ही मैं का विचार है कि हूँ, मैं हूँ, ये वाला विचार है आत्मा ना, आत्मा इसीलिए कहते हैं। तो स्वयं के भीतर सबके, सभी के भीतर, स्वयं के सभी के स्वयं के भीतर, सभी के स्वयं के भीतर मध्य में बैठता जो है वह पुरुष है। अर्थात जैसे हम कहते हैं परमात्मा कहते हैं ना कि एक जीवात्मा और एक परमात्मा, दोनों हृदय में बैठते हैं, गुहिया, हृदय गुहिया में बैठते हैं। तो परमात्मा के विषय में यहाँ पे बोला जा रहा है, परंतु पुरुष के रूप में कहा जा रहा है। पुरुष के रूप में कहा जा रहा है, इसका अर्थ हो गया कि वह व्यक्तिगत व्यक्तिगत इष्ट आपका हो जाता है, कि वह आपका व्यक्तिगत है, कि ईश्वर का जो व्यक्तिगत स्वरूप, क्योंकि ईश्वर का एक तो होता है जो कि अव्यक्तिगत स्वरूप है, जो कि अव्यक्त है, जो कि ब्रह्म कहा जाता है, परंतु यहाँ पे पुरुष कहा जा रहा है, अर्थात जो व्यक्त स्वरूप है उसका, जो हमसे बात कर सकता है, हमारे भीतर बैठा बैठा हमसे बात कर सकता है, हमें हमारे निर्देश दे सकता है, हमें बता सकता है, वो वाला स्वरूप ईश्वर का जो है उसके बारे में यहाँ पे कह रहे हैं कि वह सबके स्वयं के मध्य में बैठता है, अर्थात वो हमारे भीतर ही बैठा है और हमसे बात करता है वह। और यहाँ पे बोल रहे हैं कि स्वामी है वह भूत का और भविष्य का, अर्थात उसको सब पता है, भूत में क्या हुआ, भविष्य में क्या हुआ, उसको सब पता है, क्योंकि सभी के भीतर बैठा है। तो जितने भी ज्ञाता यहाँ पे हैं उन सभी के भीतर बैठा है। जैसे गीता में श्री कृष्ण कहते हैं ना कि कि क्षेत्र है और क्षेत्रज्ञ है, और सभी क्षेत्रज्ञों का जो ज्ञाता है वो मैं हूँ, ऐसे बोलते हैं वो। तो यहाँ पे वही वाली बात है कि क्योंकि सभी ज्ञाता जितने भी हैं इस संसार में उन सभी के भीतर वो बैठा है, तो इस प्रकार से वो सब कुछ जानने वाला है, आगे का भी जानता है, पीछे का भी जानता है, सब कुछ वह जानता है। और क्योंकि वह ये सब कुछ जानता है, इस कारण से वह किसी से घृणा नहीं करता, क्योंकि उसके लिए तो सब कुछ पता है। घृणा क्यों करेगा कोई? वही करेगा जो कि अज्ञानी है, परंतु इसको तो ज्ञान है पूरा और ये हमारे भीतर है, अर्थात संपूर्ण ज्ञान जो है वह हमें प्राप्त है पुरुष के द्वारा, क्योंकि वह हमारे भीतर ही बैठा है। परंतु हमें वह प्राप्त नहीं हो पाता क्योंकि हम उसके अस्तित्व को ही नहीं महत्व देते, हम ये मानते ही नहीं कि उसका अस्तित्व है। और जैसा कि श्री कृष्ण ने बोला है कि जिस प्रकार से तुम मेरी पूजा करोगे मैं वैसे ही तुम्हारी पूजा करूंगा, तो यदि तुम ध्यान ही नहीं दोगे तो वो भी ध्यान नहीं देंगे हम पे। तो ये पुरुष जो है वह भी हम पे ध्यान नहीं देता, इसीलिए क्योंकि हम उस पर ध्यान नहीं देते, अपने भीतर बैठा है तब भी।
हम उसके अस्तित्व को नहीं मानते तो वह हमारे अस्तित्व को नहीं मानता, और इस कारण से जो है हम जो भी क्रियाएं करते हैं वो सारी क्रियाएं हमारी व्यर्थ हो जाती हैं। तो यदि व्यक्ति जो है वह उसके अस्तित्व को मान ले, स्वीकार कर ले, तो फिर वह भी हमारे अस्तित्व को स्वीकार कर लेगा, तो फिर हमारा संपर्क हो जाता है उससे। और जैसे ही हमारा उसके साथ संपर्क हुआ, तो क्योंकि वह भूत और भविष्य का ज्ञाता है तो संपूर्ण ज्ञान हमारे लिए भी उपलब्ध हो गया, जिस प्रकार से हमें आवश्यकता होगी वो हमें प्रदान कर देगा। परंतु ये जो विचार है ये समझ नहीं पाते हैं अधिकांश लोग, क्योंकि विचार, क्योंकि विश्वास ही नहीं करते, विश्वास नहीं करते तो ऐसा ही होता है। परंतु वो विश्वास हमारे भीतर विकसित हो जाए, उसी के लिए जो है यहाँ पर यम नचिकेता से कह रहे हैं कि वो जो पुरुष है वो हम सभी के भीतर बैठा है वह, और वह स्वामी है सबका, भूत का और भविष्य का, और वह सबका मित्र है, किसी से घृणा नहीं करता। और इसको यदि आप देख लें तो आप भी फिर किसी से घृणा नहीं करेंगे। स्वयं के भीतर भी देख लें, सभी और के भीतर भी यदि आप देख लें, जो महापुरुष होते हैं उन उनमें और सामान्य व्यक्तियों में भेद इतना ही होता है कि वह सबके भीतर उस पुरुष को देखते हैं, जबकि हम जो है उस व्यक्ति को देखते हैं। तो कोई कोई एक व्यक्ति है, ए नाम को कोई व्यक्ति है, तो जो महापुरुष होगा वो उस ए नाम के व्यक्ति के भीतर पुरुष को देखेगा, और जब उससे बात करेगा तो सोचेगा कि मैं पुरुष से बात कर रहा हूँ या भगवान से बात कर रहा हूँ, ईश्वर से बात कर रहा हूँ। जबकि हम सोचेंगे अच्छा है मैं तो ए व्यक्ति से बात कर रहा हूँ। तो जब हम ये सोचते हैं कि हम ए व्यक्ति से बात कर रहे हैं तो पुरुष छुप जाता है, और यदि हम बोल रहे हैं कि नहीं ये ए व्यक्ति नहीं है, यहाँ तो पुरुष है, तो पुरुष दिख जाता है और ए व्यक्ति छुप जाता है। तो यह ही वास्तव में भेद है, इतना ही हमें वास्तव में करना है, परंतु हम ये कर नहीं पाते। तो वो संदेश था यहाँ पर इस मंत्र में। आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।